Hello guys welcome back to my channel Tawun Trahman तो आकिर ये GSM होता क्या है आपने स्थना होगा बहुत सारे आट्रिस्त लोग कहते हैं 180 GSM ले लो 200 GSM ले लो ले इस पेपर आकिर ये GSM होता क्या है तो आज ये वीडियो इस ही पर है कि ये GSM आकिर है क्या GSM एक paper में क्या होता है और हम आज साथ ही साथ कुछ Unbox करेंगे paper जो की 200 GSM की है तो मैं आपको कुछ difference भी बता दूंगा 100 GSM 200 GSM 60 GSM 130 GSM में difference क्या होता है तो अगर आप एक beginner हो तो इस वीडियो को जरूर लास सक देखना बहुत helpful रहेगी आप लोगों के लिए GSM stands for gram per square meter अगर असान सब्दों में कहें तो पेपर की जो weight होती है उसे हम GSM कर सकते हैं इन सौर्ट जो paper की मोटाई होगी कितना thickness होगा वो GSM ही हमें बताता है कि एक paper कितना मोटा होता है वाटर कलर papers के लिए 300 GSM perfect होता है and for sketching 200 GSM या 280 GSM भी आप ले सकते हो मैंने जब sketching start किया था तो मैं 60 GSM के paper बनाता था जो जिसे आप printer paper बोलते हैं वो 60 GSM की होती है तो मैंने उससे start किया तो यह कूछ था GSM in short I hope आपको यह समझ में आ गही होगी कि GSM अकिर होती क्या है तो चलिए अब देखते हैं unboxing of my paper और मैं compare भी करके दिखा दूँगा different different GSM की paper के साथ यह 210 GSM के ivory sits है A4 size की तो मैंने इसे flip card से purchase किया तो मुझे इसमें total 260 rupees लगे मैं इसके link description में दे दूँगा आप flip card as well as Amazon से purchase कर सकते हो तो चलिए इस अन्बॉक्स करके देखते हैं तो मैं इसा drawing book में ही बनाता हूं इस ताइम मैंने सोचा कि कुछ new करना चाहिए तो different होगा तो ivory size मैंने पचेस किया काफी research कि मैंने कि ivory size कैसे होते हैं तो perfect लग रहा था sketching के लिए तो मैंने सोचा let's give it a try काफी अच्छे से bubble wrap में पैक होके आई है कि इसके अंदर दो सीट मिल जाते हैं इस साइप के तो चलिए से बाहर निकाल के देखते हैं 210 जी एसम वाली है ऐसे तो फील करोगे तब ही पता लगया कितना इसका थिकनेस है बटे काफी मोटे सीर्स होते हैं अब आगे जो मेरे sketches आएंगे वह मैं इसी पेपर पर sketch करूंगा तो देखते हैं इसकी quality कैसी होती है आप नेक्स वीडियो में जरूर देखेंगे इससे तो मैं आपको डिफेंस बता देता हूं जो मैंने कहा कि एक पेपर में जीएसम का डि इसका जब भी कोई भी पेपर लेस्ट यह सम का होता है जैसे यह वाली सिक्सी जिए सेंगे जब आप इसके पेंसी यूज करोगे तो इसके आर पार वह अराम से हैलाइट हो जाएगा बट वह जब तू जादर जी यह समके रहे जैसे यह 210 जी आप पेपर तो इसमें आप ज सबसे पहले स्टार्टिंग में तो मैंने प्रिंटर पेपर पर अप्रॉक्स बनाए होंगे देन मैंने परचीश किया था वन थर्टी जियसम वाली प्रोश केचर अनुपम अनुपम ब्रैंड की इंडियन ब्रैंड है काफी अच्छे स्केच्च पर हो जाते हैं अब देख तो यह सारे वीडियो भी मैं देख चुका हूं लडी इस पर मैंने पेंटिंग भी किया पेंटिंग के लिए इतना अच्छा पेपर है नहीं यह वैसे बैट ओवराल मैंने हो जाता है पेंटिंग में आपको बता दूं कि एक पेंटिंग में जो जी एसम होता है उसका क्या बइड़ाएब लल्य विए पानिम गीरमन ऑफ यह कर रहे हो तो हाइंट लेकी चाहिए मैं मैं अस बताता हूं इस तरह नमें इस पर पेंट में किया तो जो बहुत चाहिए गा तो वह एलाइट हो जाए तो पीछे जो है पर पर जैसा हो यह वीसमाहित का फ्लिद कर लेगा कुछ ज्यादा happening paper है नहीं मुझे कुछ ज्यादा अच्छा लगा नहीं तो मैंने इस पर बहुत कम स्केच बनाएं अब तक मैं ज्यादा तर यह इस प्रोश केचर ही पहले यूज करता था क्योंकि यह बहुत इफेक्टिव भी है अगर आप बिगनर हो तो मैंने यह वाली फाइब कोंपी अब तक खतम कर चुका हूं पेंटिंग के लिए मैं यह वाली यूज करता हूं और तो इस पर मैंने बहुत सार बनाई सारी पिंटिंग के लिंक में दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ इसे देख लेना आप आप है आप वहसे जो वीडियो एक चिएAd trash yet असभी म कि अफिए अएक में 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 इसक्राइब करते। फंटाओं कींशु कहले वीदियो को प्रसंद अई सब्सक्राइब को बिला इक चुछ भी ज्भी उसेए प्र futuro है